नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बात करूंगी आज ऐस, एक ऐसे उपाय की जो कि नवरात्रों में करना है, लेकिन करना गुरुवार को है। गुरुवार एक तो देखिए, जिस दिन नवरात्रि शुरू हो रहे हैं उसी दिन ही गुरुवार हो रहा है। आप कोशिश करें कि पहले नवरात्रि को ही ये उपाय कर लें, और अगर अब ना कर पाएँ, मान लीजिए कोई कारण हो, तो फिर अगला जो गुरुवार नवरात्रों में आ रहा है उसको इस उपाय को कर लें। करना गुरुवार को है। ये भी बता देती हूँ कि लड़के और लड़कियाँ दोनों इस उपाय को कर सकते हैं। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि माँ दुर्गा या माँ कात्यायनी की पूजा सिर्फ लड़कियाँ कर सकती हैं, माँ लड़के नहीं कर सकते। माँ की कृपा कोई भी प्राप्त कर सकता है, हर वो जीव पैदा प्राप्त कर सकता है जो इस पृथ्वी पर पैदा हुआ है। <clears throat> भगवान सबके लिए एक जैसे होते हैं। आप क्या करें कि गुरुवार के दिन आपको ये उपाय करना है, लेकिन उससे पहले एक तैयारी आपको पहले दिन करनी होगी। आपको करना क्या है कि पहले आपको दो उपाय बताऊंगी, इसमें एक पहला उपाय बता रही हूँ, फिर उसके बाद दूसरा उपाय बताऊंगी। video के लास्ट तक जुड़े रहिएगा ताकि आपको दोनों उपाय समझ में आ जाए और आप उसी तरह कर लें। फिर आप अगर पूछते हैं कि ये कैसे करना है, तो मैं यही आपको कहती हूँ कि मैंने video में लगभग सब कुछ बताया होता है। तो आप <clears throat> इस बात को ध्यान में करें कि आपको जब गुरुवार को ये उपाय करना है तो आपके पास पहले दिन ही आपको कुछ उपाय करना होगा। शीघ्र विवाह के लिए, शादी के लिए ही उपाय है ये। जिन लड़के लड़कियों के विवाह सगाई में परेशानी है उनके लिए ये उपाय वरदान स्वरूप है। और माँ भगवती की शीघ्र कृपा होती है। ये दिन है ही इतने पवित्र, इतने पुण्यदायी कि आपको <clears throat> पता ही नहीं चलेगा कि कब आपके जीवन में चमत्कार हो गया विवाह शादी को लेकर। आपको करना क्या है कि केले का पेड़ देखना है आपको। आप बुधवार के दिन कोई केले का पेड़ ऐसा देख लीजिएगा और उसके पास जाके उसमें एक हल्दी का टीका लगा के और जल अर्पित करके उनको निमंत्रण दीजिएगा कि मैं कल की तारीख में आऊँगी या आऊँगा और आप मेरे साथ चलिएगा मेरी फलां फलां मनोकामना पूर्ति के लिए, यानी कि कुल मिला के विवाह की शादी की मनोकामना पूर्ति के लिए आप मेरे साथ चलिए और मेरी मनोकामना पूर्त करिए, पूरी करिए। <clears throat> ये कह के आप पहले दिन आ जाएं, अगले दिन फिर जाएं सुबह गुरुवार के दिन। जैसे कि नवरात्रे अगर शुरू हो रहे हैं इस गुरुवार को, तो आप बुधवार की शाम को ये सूर्य निकलने में ये उपाय करें। और अगर अगले गुरुवार को करें, जैसे वो भी नवरात्रों में ही आएगा अगला गुरुवार, तो उसके भी पहले बुधवार को नवरात्रे चल रहे होंगे, तो आप तब भी करके आ सकते हैं।
आप अगले दिन जाएं सुबह, आप कोई तीखी चीज़ ना लेके जाएं, कोई चाकू या कुछ ऐसी कोई भी चीज़ ना लेके जाएं साथ में। कोई लकड़ी की छोटी सी पतली सी एक कोई लकड़ी ले जाएं। जाने के बाद वहाँ एक जो एक लोटा जल वापस चढ़ाएं वहाँ पर केले में, केले की जड़ में एक लोटा जल दें और हल्दी का तिलक करें और उनको विनती प्रार्थना करें। वहाँ विष्णु भगवान का वास होता है, केले की जड़ में विष्णु भगवान का वास होता है, इसलिए वहाँ आपको प्रार्थना करनी होगी कि आप मेरे साथ चलें और मेरी मनोकामना पूर्ति के लिए मैं आपको ले जाना चाहती हूँ या चाहता हूँ। ये कह के आप उसमें से छोटी सी, बिल्कुल छोटी सी जड़ निकाल लाएँ, एकदम छोटी सी जड़ निकाल के लाएँ, बिल्कुल छोटी सी, उसको ला के और गंगा जल या साफ पानी में धो लें उसको। धोने के बाद <clears throat> उसको एक कटोरी में रख के माँ दुर्गा के आगे, माँ भवानी के आगे, उसको भगवती के आगे अर्पित करें। <clears throat> उस पर थोड़ा सा छोटा सा एक तिलक भी हल्दी का लगाएं और हल्दी का तिलक लगाने के बाद माँ के आगे रखें और माँ की जैसे ही आप पूजा पूरी करते हैं, पूजा पूरी करने के बाद आप आरती से पहले आरती करें, उससे पहले माँ का मंत्र जप करें। माँ का मंत्र जप करने के बाद आप उसको उठा लें, जड़ को उठाने के बाद एक बिल्कुल छोटा सा कपड़ा लें, छोटा सा पीला कपड़ा लेके उसमें उसको बांध लें, एक दो गांठ लगा लें। गांठ लगाने के बाद एक धागे में उसको वो पोटली सी एक छोटी सी, बिल्कुल एकदम छोटी सी बन जाएगी, जैसे ताबीज होता है इतनी छोटी सी, तो उसको आप अपने बाजू में बांधें, अपने गले में पहने, अपने हर वक्त पास रखें। आप जिस तरह भी अपने पास रख सकते हैं अपने पास रखें। कोशिश करें कि आपके शरीर से वो टच हो। आप गले में भी पहन सकते हैं, आप आपको गले में लगता है कि अजीब सा लगता है, कोई देखने वाले पूछते हैं, तो फिर आप हाथ पर बांध लीजिए उसको। ये हुआ माँ दुर्गा के आगे किया हुआ एक उपाय। अब दूसरा उपाय बताती हूँ। देखिए, करें लड़के लड़कियाँ दोनों ही कर लें विवाह शादी के शीघ्र विवाह के लिए। आप चूके नहीं इस अवसर को, ये जो आठ दिन हमें नवरात्रि के मिले हैं इसमें अवश्य करें। दूसरा उपाय बहुत ही साधारण है। आपको पहले दिन एक बुधवार के दिन एक पीला रुमाल ला के रखिएगा। पीला रुमाल ला के माँ भगवती के आगे अर्पित करिएगा। उस पीले रुमाल को माँ भगवती के आगे अर्पित करने के बाद आपको पूजा करनी है, माँ भगवती के आगे विनती प्रार्थना करनी है और फिर मंत्र जप करना है, जैसे कि पहले वाले उपाय में मैंने बताया है। मंत्र जप करना है आपको। मंत्र जप करने के बाद आपको मंत्र जप आप कितना भी कर सकते हैं, पहले वाले उपाय में भी आपकी इच्छा से कर सकते हैं, दूसरे उपाय में भी आप अपनी इच्छा से कर सकते हैं, जितनी आपकी श्रद्धा हो, यानी कि कुल मिला के इक्कीस से कम मत करिएगा।
दो और एक तीन, तीन का आंकड़ा जो होता है, तीन का जो अंक होता है वो गुरुदेव का अंक होता है, बृहस्पति देव का अंक है। इक्कीस से कम मत करिएगा, उससे ऊपर जितना आप चाहे उतना जप कर सकते हैं। तो मंत्र जप करने के बाद आप फिर उसके बाद से उस रुमाल को उठाइएगा। ये है माता का प्रसाद आपके लिए, माँ भगवती का प्रसाद है आपके लिए। इसको आप अपने पास रखें, हर वक्त पास रखें। मैं लड़कों को कहूँगी इस उपाय को अवश्य करें और उस रुमाल को हमेशा अपनी जेब में रखें, अपने पास रखें। और लड़कियों को कहूँगी कि वो भी इस तरह का रुमाल एक माँ का प्रसाद ले लें और उसको हमेशा अपने पास रखें माँ की कृपा के लिए। माँ के आगे आप विनती प्रार्थना तो करेंगे ही विवाह शादी के लिए, इसलिए उस रुमाल को अपने पास रखें। <clears throat> लड़कियों को एक सुविधा और देती हूँ कि अगर लड़कियाँ ये कहें कि हम आ, उसको एक चुनरी अर्पित कर दें, तो चुनरी आप अर्पित कर सकते हैं, चुनरी भी प्रसाद रूपेण आप रख सकते हैं अपने पास, लेकिन चुनरी आप हर वक्त अपने पास नहीं रख पाएंगे। चुनरी को कभी ओढ़ेंगे, कभी उतारेंगे, कभी रखेंगे, <clears throat> एक ही चुनरी नहीं रख सकते, तो इसलिए रुमाल ही आप रख लें। और ये आ गया मंत्र आपका, दोनों उपायों में इसी मंत्र को जपना है आपने, इक्कीस बार इसी मंत्र को आपने जपना है। दोनों उपाय में एक ही मंत्र है और आपकी मनोकामना शीघ्र पूर्ण होगी। विवाह के शीघ्र योग बढ़ेंगे, सुंदर योग बनेंगे। नवरात्रि निकलते ही आपके घर में शहनाई गूंजेगी, बारात आएगी, वधू आएगी, वर आएंगे, मनोकामना सबकी पूरी होगी। तो video Achcha Laga हो तो video को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को भी। मैं मिलती हूँ किसी अगले video में। कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। Thanks for watching.